अगर आप भी hdfc bank का whatsapp banking के माध्यम से मिनी स्टेटमेंट निकालना चाहते हैं, यानी कि आप अपने व्हाट्सएप पे mini statement hdfc bank का निकालना चाहते हैं, तो किस तरीके से आप whatsapp banking के माध्यम से hdfc bank का mini statement download करेंगे, यानी कि मिनी स्टेटमेंट आप निकालेंगे, इसकी कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आपको निकालना है। उसके लिए आप इस वीडियो पे बने रहें। सबसे पहले आपको अपने व्हाट्सएप पे यानी कि एक नंबर सेव करना होगा। आपको अपने कॉन्टैक्ट नंबर में एक नंबर सेव होगा, सेव करना होगा hdfc bank का, जो कि ऑफिशियली नंबर है hdfc bank का। जो नंबर आपको नोट डाउन करना है, नंबर यहाँ पे आप नोट डाउन करेंगे तो नंबर यहाँ पे आप देखेंगे तो नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है seven zero seven double zero double two double two two, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं इस नंबर को, जो कि hdfc bank का ऑफिशियली नंबर है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है। आप नंबर सेव कर लेंगे, फिर आप व्हाट्सअप पे आएंगे। व्हाट्सअप पे आने के बाद यहाँ पे आप नंबर सेव कर लेंगे, फिर आप उस मैसेज को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपका नंबर सेव जो हो जाएगा, तो यहाँ देख सकते हैं hdfc bank यहाँ पे लिखा रहेगा, और जो कि वेरीफाई नंबर आप देख सकते हैं, उसके नीचे आप देख सकते हैं hdfc bank L T D देख सकते हैं, और वेरीफाई नंबर है। नंबर सेव करने के बाद कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे मैसेज करना है। आप सेव करने के बाद तुरंत यहाँ पे आपको मैसेज करना है। मैसेज में ओनली आपको लिखना है हाय, जैसे कि यहाँ पे हम लिखते हैं हाय लिखना है और सेंड कर देना है। जैसे आप हाई लिख के सेंड करेंगे, जैसे कि हमने यहाँ पे हाई लिख के सेंड कर दिया है, ऑटोमेटिक hdfc तरफ से आपको रिटर्न में मैसेज मिलेगा, जिसमें आप देख सकते हैं सबसे ऊपर में अकाउंट सर्विस, तो आपको यहाँ पे अकाउंट सर्विस का ऑप्शन दिखाई देगा, तो इस पर क्लिक करना है। अकाउंट सर्विस पे आप चूज़ करेंगे तो देखेंगे अकाउंट सर्विस का यहाँ पे मैसेज चला जाएगा। फिर यहाँ पे आप देखेंगे balance inquiry, resend seven days seven transaction या account statement. अब क्या डाउनलोड आप करना चाहते हैं? हम account statement download करना चाहते हैं तो account statement का ऑप्शन चूज़ करेंगे। तो account statement का ऑप्शन चूज़ करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे account statement, यहाँ पे मैसेज चला जाएगा। उसके बाद देखेंगे account duration of course for which duration in the statement needed, तो आपको सिलेक्ट पे क्लिक करना है, यहाँ पे सिलेक्ट पे, और यहाँ पे आपको मंथ चूज़ करना है, कौन सा मंथ का चाहते हैं, करंट मंथ या लास्ट थ्री मंथ या फाइनेंशियल ईयर, मतलब पूरे साल का, या यहाँ पे आपको रेंज वाइज यानी कि डेट टू डेट आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे करंट मंथ ऑप्शन चूज़ कर लेते हैं, यानी कि एक महीने का ही हम यहाँ पे डाउनलोड करके देख लेते हैं। आप कोई सा भी यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं अपने अनुसार। तो हम करंट मंथ चूज़ करेंगे। करंट मंथ चूज़ करने के बाद सेंड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सेंड हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे हमारा मैसेज सेंड हो चुका है, और फिर यहाँ पे आपको वेट करना है। ऑटोमेटिक आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका स्टेटमेंट आ चुका है, account statement, और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका account statement. अब इस account statement को ओपन करने के लिए यहाँ पे बताया गया है the password to access the document is your customer ID. आप इसको डाउनलोड कर लेंगे और डाउनलोड करने के बाद आप यहाँ पे अपना जो कस्टमर आईडी है hdfc bank का वो यहाँ पे आप फिल करेंगे और इसको ओपन करेंगे तो ओपन हो जाएगा। तो जैसे आप account statement पे क्लिक करेंगे, account statement पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो आपका पीडीएफ है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। पीडीएफ ओपन होने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं this file is protected और पासवर्ड आपको फिल करना है जो कि आपकी कस्टमर आईडी है। कस्टमर आईडी अगर आपको निकालना नहीं आता है, आपके पास कस्टमर आईडी नहीं है, तो इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखा है। तो उस वीडियो पे हम चैनल पे जाके आप वीडियो को देख सकते हैं किस तरीके से आपको कस्टमर आईडी निकालनी है। वही इसका पासवर्ड है जो कि आपका कस्टमर आईडी पासवर्ड है। तो हम यहाँ पे कस्टमर आईडी पासवर्ड यहाँ पे फिल कर देते हैं, हम पेस्ट कर देते हैं, हमने यहाँ पे कॉपी कर रखा है और हम ओपन पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करते ही आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो स्टेटमेंट है पूरा hdfc bank का वो व्हाट्सअप के जरिए यहाँ पे हमने निकाल लिया है, जो कि आप देख सकते हैं वन मंथ का। तो इसमें पूरी हिस्ट्री है, पूरी ट्रांजेक्शन है, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप whatsapp banking के माध्यम से hdfc bank का bank statement download कर सकते हैं, जिसमें आपको अपना बैंक नेम, किस दिन में क्रेडिट हुआ, किस दिन में डेबिट हुआ है, किस डेट, पूरा ट्रांजेक्शन हिस्ट्री आप पूरी चेकआउट कर सकते हैं।